राहुल की Bharat Jodo Yatra जहाँ नए नए कीर्तिमान बना रही है तो वहीं BJP की बौखलाहट बढ़ती जा रही है। Bharat Jodo Yatra का आज छठा दिन है। कांग्रेस की ये यात्रा फ़िलहाल केरल में है, लेकिन BJP यात्रा को लेकर अनाप शनाप बयान दे रही है, जिसे लेकर आज कांग्रेस ने भी BJP की पोल खोल दी। देखिए ये रिपोर्ट। कांग्रेस की Bharat Jodo Yatra आज छठे दिन में प्रवेश कर गई है। ये यात्रा इस वक्त केरल में जारी है, जो रविवार से शुरू होकर 19 दिनों तक केरल में ही चलेगी। केरल प्रदेश कांग्रेस कमेटी के अध्यक्ष और सांसद के सुधाकरन, राज्य विधानसभा में विपक्ष के नेता वीडी सतीसन और एआईसीसी महासचिव तारिक अनवर ने औपचारिक रूप से रविवार को यात्रा का स्वागत किया था। आज राहुल और कांग्रेस की Bharat Jodo Yatra पर लगने वाले आरोपों को लेकर कांग्रेस के महासचिव Jairam Ramesh ने BJP को करारा जवाब दिया है।
मैंने पहले कहा था कि ये Bharat Jodo Yatra मन की बात नहीं होगी, जनता की चिंता होगी। मैंने कभी नहीं सोचा था कि ये जनता की चिंता नहीं, बल्कि BJP की चिंता भी हो जाएगी, क्योंकि जिस तरीके से BJP नेताओं से बयान आ रहे हैं, बिल्कुल झूठे बयान आ रहे हैं, बेबुनियाद बयान आ रहे हैं, बिल्कुल साफ हो गया है जिस तरीके से सोशल मीडिया उनकी फैक्ट्री चल रही है, बिल्कुल साफ हो गया है कि वो घबरा हैं, परेशानी में हैं, वो पीड़ित हैं और वो उनको देखने को मिल रहा है कि जन, जनता से क्या रिस्पॉन्स आ रहा है इस Bharat Jodo Yatra के लिए।
अपनी प्रेस कॉन्फ्रेंस में Jairam Ramesh ने BJP और RSS पर नफरत और अफवाहें फैलाने का आरोप लगाया। उन्होंने कहा कि BJP की राजनीति तोड़ने की है, जोड़ने की नहीं। उन्होंने दोहराया कि कांग्रेस ने नफरत से लड़ने के उद्देश्य से Bharat Jodo Yatra शुरू की है। अगले सत्रह दिनों तक केरल से गुजरने के बाद Bharat Jodo Yatra तीस सितंबर को कर्नाटक पहुंचेगी। ये उत्तर की ओर बढ़ने से पहले इक्कीस दिनों के लिए कर्नाटक में रहेगी। पदयात्रा हर रोज पच्चीस किलोमीटर की दूरी तय करेगी। यात्रा बारह राज्यों और दो केंद्र शासित प्रदेशों को कवर करेगी और डेढ़ सौ दिनों में कन्याकुमारी से जम्मू कश्मीर तक 3750 किलोमीटर की दूरी तय करेगी। 22 बड़े शहरों में कांग्रेस की मेगा रैलियाँ होंगी। राहुल की यात्रा में हर रोज लाखों लोग जुड़ रहे हैं। जब राहुल पदयात्रा करते हैं तो उनके साथ बच्चे, बूढ़े, युवा और महिलाओं का जनसैलाब साथ चल पड़ता है। अपनी यात्रा के दौरान राहुल आम लोगों के घरों में रुककर उनसे बात करते हैं, उनके साथ चाय पीते हैं, बेरोजगारी के मुद्दे पर युवाओं की बात सुनते हैं और ये तस्वीरें सोशल मीडिया पर खूब वायरल हो रही हैं। इन तस्वीरों में राहुल को मास लीडर बताया जा रहा है। इन तस्वीरों ने BJP की बौखलाहट को और बढ़ा दिया है। dblive ki report.